Hello Cyberworms, Welcome Back, मैं हूँ अनिलिय अदब और आप देख रहे हैं Cyberguard Powered by Neat Roots और आज का ये वीडियो बहुत ही इंट्रेस्टिंग होने वाला है क्योंकि इसके अंदर हम बात करने वाले हैं Top 10 Dangerous Hacking Tools के बारे में जिसकी मदद से आप किसी की भी Mobile Phone या फिर Wi-Fi हैक कर सकते हैं So without making any delay, let's continue तो हमारे लिस्ट में 10 नमर पे आता है Hacking Elite Cable जो की बहुत ही dangerous device है और जिसकी मदद से आप किसी की भी Mobile को hack कर सकते हैं इस device की मदद से आप किसी भी Phone को hack कर सकते हो और उसके उपर अपना control बना सकते हो और उस Mobile के अंदर जितने भी Social Media Accounts है, WhatsApp है या फिर मालो Root Access जिसकी मदद से आप उस Mobile की वो भी Control पास सकते हो जो की Normal User के पास या फिर जो Victim होता है उसके पास नहीं होता है इसको यूज करना भी बहुत इज़ी है, इसको आपको Simply Victim के Mobile के अंदर Plug करना है उसके बाद ये उस Mobile के अंदर Virus इंस्टॉल कर देगा और ये आपको Notify कर देगा कि मैंने अपना काम कर दिया है बागी का काम आप अपने Hacking Machine पर चेक कर सकते हैं और ये डिवाइस इतना खतरनाक होता है कि जिस भी Mobile के अंदर ये Virus इंस्टॉल रहता है उसको Reboot करके ही ठीक किया जा सकता है और कोई इसका उपाया नहीं है और इसका एक Hard Drive Version भी आता है जो की Laptop को Hack करने में या फिर PC को Hack करने में यूज होता है इस device का यूज mostly train stations में होता है जहांपर जो emergency cables होते हैं जिसमें आप charging कर सकते हैं उस जगह पर hackers या फिर scammers इसका यूज करते हैं और फिर इसका यूज लेकर आपके Mobile के अंदर जितनी भी details है या फिर information है उसको collect कर लेते हैं और कितने लोगों का तो bank भी खाली हो चुका है इ आपकी emergency में अगर कोई password crack करना हो तो इसका यूज ले सकें बट आजकल के टाइम पर इसका बहुत ही गलत यूज होता है black hat hackers या फिर scammers इसका यूज करते हैं किसी भी device को hack करने के लिए वैसे जो इससे पहले हमने device पताया था उसमें तो आपको simply पता चल जाएगा कि आपका device hack हो चुका है क्योंकि वहाँ पर screen सब अपने आप move करते हैं बट यूज करता है कि background में काम करता है आपको लगेगा कि normal चल रहा है मेरा device तो इसमें कोई fault नहीं है बट यह अंदर यह अंदर काम करता है और वहाँ से जितने information होती है उसको collect करता है आपके device के अंदर जो भी device के अंदर inject कर लिया उसके बाद क्या हुआ कि उसके UPI में जितने भी पैसे थे वो सारे कुछी मिन्टों में गायब हो गए इससे क्या पता चलता है कि आपको कोई भी ऐसी USB drive अपने device के अंदर inject नहीं करना है क्योंकि यह बहुत खतरनाक हो सकती है और आपकी जिन्दगी व करता है कि किसी भी वाइफाई को इस तरह से हैक करता है कि जो विक्टिम में उसको पता भी नहीं चलता है या फिर मालो कि एक तरह के साइलेंट अटक करता है जिससे कि आप वाइफाई है कर सकते हैं इसका डिजाइन एक कैट की तरह बनाया गया है और यह बहुत ही छोटा ह होता है और पोर्टेबल होता है जिसके मदद से आप इसको कहीं पर भी ले जा सकते हैं नमबर सेवन डिवाइस क्या करता है कि आपको बहुत ही कम अमांट में एक पोर्टेबल लेटप या फिर पोर्टेबल कंप्यूटर दे देता है जैसे कि मालो अगर आपके पास उतना बजेट नहीन है या फिर आप कंप्यूटर या फिर लेपटप पर्चेस नहीं कर सकते हैं तो परी Pipe 4 एक ऐसा डिवाइस है जो की बहुत ही कम एमांड में मिलता है तीन से चार हजार के अंदर आप इसको पर्चेस कर सकते हैं और उसके बाद आप इसके अंदर कोई भी OS इंस्टॉल कर सकते हैं आपको अगर Linux यूज़ करना है तो आप उसको भी यहां पर इंस्टॉल कर सकते हैं Windows यूज़ करना है तो उसको भी इंस्टॉल कर सकते हैं Solaris यूज़ करना है तो आप उसको भी यहां पर इंस्टॉल कर सकते हैं इसको यूज़ करने के लिए आपको क्या करना पड़ता है Simply जो cable होता है उसको इसके अंदर connect करना पड़ता है और उसके बाद आप इसको simple way में यूज़ कर सकते हैं पाकी इसके features बहुत अच्छे हैं जैसे कि इसके अंदर आपको 2GB RAM मिलता है जिसको आप extend करके 8GB RAM तक कर सकते हैं यह 1.5GHz Quotex A72 Processor के साथ आता है जो कि heavy task को बहुत ही easy way में handle कर लिता है तो आपको यहाँ पर कोई lagging भी सो नहीं होगी और जिसके मतलब से आप इसको एक ही time पर 2 monitor के अंदर भी use कर सकते हैं नमबर 6 पर आते हैं Proxmark 3 जो कि एक ऐसा device है जिसकी मतलब से आप credit card hack कर सकते हैं या फिर कोई भी ऐसी RFID card या फिर कोई भी ऐसी RFID security जो होती है उसको hack कर सकते हैं तो इसका क्या होता है कि जो RFID या फिर radio frequency ID होती है उसका clone बना कर उस पर attack करना होता है इसको use करना बहुत ही simple है आपको क्या करना है जो भी card है उसको इस पर press करना है उसके बाद यह उसका clone बना देता है उसके बाद आप इसको use कर सकते हैं आप simply अपना card use कर रहे हैं और उसके बाद कुछ दिनों बाद आपको क्या पता चलता है कि आपका card hack हो चुका है तो यह चीज़े बहुत ही खतरनाक हो सकती है आप इस डिबाइस का use करके यह सारी चीज़े कर सकते हैं नमर फाइब फाइब आप यह चीज़ तो जानते ही होंगे कि हैकिंग में टाइपिंग स्पीड होना कितना ज़रूरी होता है और जो normal keyboard होता है वो उतना एफसेर ने होता है fast typing के लिए तो यह keyboard आपको allow करता है fast typing के लिए क्योंकि यह divide हो जाता है दो parts में जिसकी मदद से आप fast typing कर सकते हैं pudding palm rest भी दिया जाता है और इसके अंदर आप नए attachments भी लगा सकते हैं जैसे की टच पैड या फिर ने कीज लगा सकते हो जो कि आपके ऊपर है यह बहुत ही डिवरेबल होता है इसलिए जितने भी एकर्स होते हैं वो इसका यूज जरूर करते हैं और यह वाटर प्रूफ भी है जिसकी मदद से आप इसको कहीं पर भी यूज कर सकते हैं और दिखन के अंदर आपको कोई भी इसकेल की जरूरत नहीं पड़ती है आप इसको सिंपली इंजेक्ट करके की का क्लोन बनाकर उसको यूज कर सकते हैं आपको रिकमेंड करूंगा कि अगर आपके पास कार है तो उसको ध्यान से यूज किजिएगा नंबर थ्री पर आता है लेंड ट कर सकता है अगर आप किसी मेडिशन के बारे में सर्च कर रहे हैं तो वहाँ पर आपको ये गलत इंफरमेशन भी सो कर सकता है जैसे कि मालो आपने सरदर्द के दवा के बारे में सर्च किया तो वहाँ पर आपको ये पेड़ दर्द का दवा भी दिखा सकता है जिसको लेने क गैजर्स की बात हो रही है और उसमें फिलिपर जीरो ना आ है ऐसा हुई ही नहीं सकता इसकी मतलब से आप ऐसी ऐसी चीज़े कर सकते हैं जो कि नॉर्मल लोग सोच भी नहीं सकते हैं इसके मैं कुछ एक्जांपल्स बता देता हूँ जैसे कि मालो आप अगर ट्राफिक में फ एकाउंट को हैक कर सकते हैं और उसको प्रोटेक्ट भी कर सकते हैं और इसके मतलब से जो मोशली हम होरर मुविस में देखते हैं लाइट ऑन आफ और ऐसी चीज़े जो भी होररेवल होती है उसको भी हम परफॉर्म कर सकते हैं इसके मतलब से आप किसी भी एरिया के लाइट को on off अपने हिसाब से कर सकते हैं और यह बहुत ही छोटा होनी के वज़े से आप इसको कहीं पर भी ले जा सकते हैं यह बहुत ही portable होता है और इसके अंदर एक dolphin होती है जो कि क्या करती है अगर आपने बहुत ज्यादा hacking कर ली है तो उसमें smile करती है और अगर आपने कम hacking किया है तो वो sad हो जाती है और इस device का link मैं आपको description box में दे दूँगा जहां से आप इसको purchase कर सकते हैं नमबर वन पर आता है ATM skimmer जिसके मदद से scammers या फिर hackers ATM cards को hack कर लेते हैं तो इसके कुछ portable version से जो कि scammers क्या करते हैं उसको ATM में inject कर देते हैं और यह इतना advance होता है कि आपको पता भी नहीं चलता कि ATM के अंदर कुछ गड़ बड़ी है जिससे आप simply जब ATM cards अंदर डालते हैं तो यह सारी details को capture कर लेता है और फिर scammers बाद में उसका यूज लेकर आपके ATM या फिर पैसे को पुरा खाली कर देते हैं तो यह था हमारा आज का session जिसके अंदर हमने देखा top 10 dangerous hacking tools के बारे में और इन सारे tools का link मैं आपको description box में दे दूँगा जहां से आप इन सब को purchase कर सकते हैं और अब मिलते हैं अगले session में तब तक के लिए stay safe, stay secure, thank you and happy life